दोस्तों ओमेगा 3 फैटी एसिड आपके शरीर और दिमाग के लिए बहुत ही आवशक होता है इसे दिमाग का पावर हाउस भी कहा जाता है और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे वाउ कंपनी के ओमेगा 3 फैटी एसिड के बारे में ये प्रोड़क्ट पिछले दो साल से एमाजोन पर बेस्ट रिसेलर बना हुआ है और शायद ये एकलोता ऐसा सप्लिमेंट होगा जिन्होंने इसकी लैब रिपोर्ट भी एमाजोन.com पर शेयर कर रखी है आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन में देगए लिंक से चेक भी कर सकते हैं आपको बता दें ओमेगा 3 की एसिट का एक समोह होता है जो शरीर खुद से नहीं बना सकता है लिकिन हिर्दय और मस्तिश के सहीद विबिन्न शारिक प्रक्रियाओं के लिए आवशक है इसके अलावा इन कैपसूल में EPA और DHA सबसे महत्वपून रूप होते हैं ये आसानी से शरीर में पहुंचकर दि हैं तो ये आपके हिर्दय को स्वस्त रखने में मदद करती है जिन वेक्ति को वजन कम करने की इच्छा है उन्हें भी इस ओमेगा-3 fatty acid का सेवन करना चाहिए क्योंकि इससे आसानी से वेट कम हो जाता है यह कैपसूल बुजूर्ग लोगों के लिए भी बहुत सेवन करते हैं तो आपको चिंता से मुक्ति मिलती है आँखों की रौशनी बढ़ाने के लिए यह कैपसूल बहुत फायदेमंद है यह शरीर में से रक्त शरकरा को कम करने में भी शायक है इस कैपसूल की सबसे अच्छी बात यह है कि यह कैंसर के खत्रे को काफी हद तक कम क करती है गर्बवती महिला को भी गर्बावस्ता के दारान इस कैपसूल का सेवन करना चाहिए यह उनके होने वाले बच्चे के लिए भी फायदेमंद होता है आपको सुबा में एक कैपसूल और शाम को एक कैपसूल पानी के साथ लेना है और इस कैपसूल का जब तक आप सेवन कर रहे हैं तब तक जितना हो सके ज़्यादा पानी जरूर पिए दोस्तों कीमत की बात की जाए तो इसके अंदर 60 कैपसूल होते हैं और इसकी रेगुलर कीमत 899 है लिकिन ऑनलाइन खरीदने पर ये आपको केवल 699 या इससे भी कम कीमत में आसानी से मिल जाता है क्योंकि इस प्रॉडक्ट को ऑनलाइन खरीदने पर छूट मिलती है अगर आप ऑनलाइन खरीदना चाते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बैस्ट बाइ लिंक है आप चेक कर सकते हैं दोस्तो अगर आप इसका सेवन दिन में बताई गई डोज से जादा बार करते हैं तो आपको पेट दर्द की समस्या का सामना करना पड़ सकता है इसके अलावा आपको उल्टियां भी आ सकती है इसलिए इसका सेवन एक दिन में एक या दो बार ही करें जिन लोगों को मचली खाने से एलर्जी है उन्हें इसके सेवन से खुजली या तोचा पर लाल सकती की समस्या हो सकती है ऐसे लोगों को भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए